सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चैनल देवी प्रतिभाजी को और श्रवण करें भागवत कथा की महिमा का साथी बेल आइकन को दबाना ना भूले मैया लाला को सोयम दूद पिलाती हैं उनके लिए माखन बनाती हर कार करती भोजन लाला के लिए सोयम बनाना क्योंकि अपने बेटा के लिए सेवा अपने बच्चों का सेवा मा को करना से किसी और को नहीं आज कल क्या करते हैं बालक हुआ थोड़ा दो तिन महीने का हुआ तो वो बोटल आता है न दूद बोटल मुह में रख दिया तो रो लिया तो बोटल मुह में रख दिया पार्लर जाना है उब बोटल रखके चले गए ए मैया अब देखो यह सच्चाई है इनकी सच्चाई नाराज तो नहीं हो किसी के साधी में जाना पार्टी में जाना बिचारा बेटा काम वाली के पास में छोड़ा और इसका ध्यान रखना बोटल पिलाते रहना देखो बचपन से जब वो दो-तिन मैने का हुआ बोटल पिना सिख गया उसने धोड़ा बड़ा हुआ कोल रिंग से बोटल अब फिर और बड़ा होगा तो फिर वो बड़ा वाला बोटल बोटल में जाएगा बोटल खोलेगा फिर रोगे आप फिर कोई माराज कथा करने आए तो बोलेंगे कि माराज हमारी कोरे में बहुत दुख है कौन सा दुख बेटा बोटल छोड़ता ही नहीं अब बताईए बच्पन से बोटल देना आपने सिखा दिये तो बड़ा होएगा तो बोटल ही पकड़ेगा हर मां को चाहिए हर मां को चाहिए अपने बच्चों के लिए भोजन उसको स्नान कराना सुलाना हर एक कार आपको करना जाहिए क्योंकि बेटा आपका है अगर आपने बच्पन में सेवा नहीं किया तो ब्रिद्धा वच्ता लगेगा तो वो कहेगा बच्पन में बोटल पकड़ा दिये अब आपको ब्रिद्धाश्रम पकड़ा देंगे क्यों इसलिए अपने बच्चों का सेवा स्वयम करें आपके संस्कार अगर अच्छे होंगे तो भविश्य में वो आपको ब्रिद्धाश्रम नहीं भेजेगा अपने घर में प्रेम पुर्वक पालेगा इसलिए संसकार आपको देना है छोटा होगा तो एक और डाइलक मैंने सुना है माताओं के मुख से अब क्या करें हमने बच्चों के लिए सब कुछ किया क्या किया बच्पन से बोटल पकड़ाया सब कुछ किया लेकिन साधी होने के बाद अपने पत्निका सुनता है सुनने वाले बनाओं स्वयम को आप अपने बच्चों का भविष्य निर्माड बच्पन में कर सकते हैं सुन्दर संस्कार से एक सुन्दर भविष्य निर्माड होता है सुन्दर चरित्र से देश निर्माड होता है इसलिए संसकार बच्पन से हो बच्चो का सेवा यहां यह सुधाजीनिक में इतने सारे दासियां हैं फिर भी अपने बालक का सेवा में करती हूं संसार वालों को यह संदे सहे बच्चो का सेवा स्वयम करो